आगामी लोकसभा चुनाव से पहले मोदी सरकार ने बड़ा दांव चलते हुए गरीब सवर्णों को दस फीसदी आरक्षण देने का फैसला किया है। वहीं मोदी सरकार के इस निर्णय ने एक नई बहस को जन्म दे दिया है। BAHUJAN SAMAJ की तरफ से भी इस मुद्दे को लेकर तमाम प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। BAHUJAN SAMAJ से आने वाले छात्र नेता SOORAJ KUMAR BAUDH ने भी आरक्षण को लेकर अपना विश्लेषण रखा है। सुनिए SOORAJ KUMAR BAUDH को।
क्रांतिकारी जय भीम साथियों। साथियों, Central government has announced ten percent reservation to economic weaker upper castes. यह बात है थोड़ी देर पहले की, यह खबर है थोड़ी देर पहले की कि मंत्रालय ने, कैबिनेट मिनिस्ट्री ने दस परसेंट आरक्षण का प्रावधान पारित कर दिया है। किसके लिए? गरीब सवर्णों के लिए, गरीब सवर्णों के भले के लिए। सबसे पहले हम सबको यह चीज समझने की जरूरत होगी क्या क्या आरक्षण दिए जाने का आधार आर्थिक है। जब भारत का संविधान स्पष्ट रूप से कहता है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह स्पष्ट रूप से कहता है, reservation is given for the advancement of social and educational backward classes and for scheduled caste and scheduled tribes. यानी कि भारत का संविधान यह कहता है कि आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को आरक्षण नहीं दिया जाएगा। आरक्षण देने का जो आधार है वो सामाजिक रूप से और शैक्षणिक रूप से पिछड़े लोगों को दिया जाता है। जब सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े लोगों को आरक्षण दिया जाता है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लोगों को आरक्षण दिया जाता है, तो फिर बैकवर्डनेस को डिसाइड करने का नया आधार नरेंद्र मोदी जी कहां से पैदा कर रहे हैं? दरअसल चुनाव नजदीक है और इस चुनाव में नरेंद्र मोदी अपने सब चाल चरित्र को दिखा देना चाहते हैं। आरक्षण विरोधी उनकी जो पूरी नीति थी, आज वो अपने आंखों के सामने सरेआम प्रस्तुत करा रहे हैं अपने चेले चपाटों के द्वारा, अपने तमाम मंत्रियों के द्वारा, सांसद के द्वारा, नेताओं के द्वारा। दरअसल भारत का संविधान इस मुल्क में समानता स्थापित करने की कोशिश करता है। भारत का संविधान एक ऐसा दर्शन है जो इस मुल्क में समानता को स्थापित कर सकता है, लेकिन संविधान विरोधी ताकतों को यह बात मंजूर नहीं है। यही वजह है कि सुबह शाम आरक्षण के खिलाफ बोलते रहते हैं। अनंत हेगड़े के उस बयान को याद करिए जब वो कहते हैं we are here to change the constitution, हम सत्ता में आए हैं संविधान को बदलने के लिए। सुरेंद्र सिंह का वो बयान याद करिए जो कहता है कि we will go against the constitution and establish Ram Mandir. यानी कि संविधान विरोधी सारी ताकतें आज संविधान को खत्म करने के लिए अपना पूरा कोशिश कर रही हैं। नौ अगस्त को जंतर मंतर पर भारत का संविधान जलाया जाता है नरेंद्र मोदी के इशारों पे, भारत सरकार के इशारों पर, लेकिन उन आरोपियों के खिलाफ कोई कड़ी सजा नहीं होती, उस पर कोई देशव्यापी प्रोटेस्ट नहीं होता, मीडिया ट्रायल नहीं शुरू करती, अदालतें स्वतः संज्ञान नहीं लेती हैं, देवालय न्यायालय सब खामोश रहते हैं। आज जब इस मुल्क में चुनाव नजदीक है, तब ये लोग सवर्ण आरक्षण के नाम पर इस समाज में हमारे आरक्षण को जो दिया गया उसको खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल शेड्यूल कास्ट के लोगों को पंद्रह परसेंट RESERVATION दिया जाता है, शेड्यूल ट्राइब्स लोगों को seven point five percent reservation दिया जाता है और OBC क्लासेस को सत्ताईस परसेंट RESERVATION दिया जाता है, यानी कि पूरा जो है उनचास पॉइंट पाँच परसेंट RESERVATION दिया जाता है। जब गरीब सवर्णों को दस परसेंट RESERVATION दिया जाएगा, इसका मतलब संविधान को खत्म किया जाएगा। संविधान को खत्म करके संविधान को संशोधन करने की कोशिश करेंगे। Equality is a basic part of Indian Constitution. Equality is a basic structure of Indian Constitution. It has been declared in many cases of Supreme Court. But even then, आज ये सरकार जो है आरक्षण को खत्म करने की कोशिश कर रही है। सोचिए, वह लोग, वह अपर कास्ट के लोग जो सुबह शाम ये चिल्लाया करते थे कि आरक्षण से सही लोगों को फायदा नहीं हो रहा है। मैं कह रहा हूं कि अगर आरक्षण से सही लोगों को फायदा नहीं हो रहा है तो प्लीज एक बार आप अपनी आंखें खोलो। Please just compare the status between more than thousands, five thousand year of exploitation and less than hundred year of reservation. पांच हजार साल से अधिक की जो गुलामी है और सौ साल से कम का जो आरक्षण है, दोनों में आप हमारी स्थिति को तुलना कर लीजिए। और अगर RESERVATION से हमारा फायदा नहीं हो रहा है, then why you are raising against us, why you are raising your voice against us, why you are fighting for reservation. जो लोग कहते हैं जाति आधारित आरक्षण नहीं होने चाहिए, आज वही लोग जाति के आधार पर आरक्षण देने की कोशिश कर रहे हैं। सोचिए, जब इस मुल्क में शोषण जाति के नाम पर हुआ है तो क्या शोषक जातियों को RESERVATION दिया जाएगा? शोषित जातियों को RESERVATION दिया जाना चाहिए जिनका ऐतिहासिक नजरिए से शोषण हुआ है, जिनका सामाजिक नजरिए से शोषण हुआ है, जिनका धार्मिक आधार पर शोषण हुआ है। इस चीज को समझने की जरूरत होगी। गवर्नमेंट्स को इस बात समझने की जरूरत होगी कि reservation is not charity but rights given under Constitution of India, given by Constitution of India. आरक्षण न तो भीख है, आरक्षण न तो दान है, आरक्षण न अनुदान है, न सेवा है, न समर्पण है, न सुविधा है, न सुरक्षा है, बल्कि आरक्षण हमारा मौलिक अधिकार है। और यह अधिकार जो हजारों साल से हमारे मान सम्मान, स्वाभिमान, संस्कृति सब पर खत्म, सब पर हमला करके हमारे गौरवशाली इतिहास को खत्म किया गया है, उसके एवज में दिया गया एक छोटा सा किस्त है। ये पहली किस्त है। आरक्षण की वजह से जातिवाद पैदा नहीं हुआ है, बल्कि जाति की वजह से आरक्षण पैदा हुआ है। तो जाति को पहले खत्म होना चाहिए, आरक्षण बाद में खत्म होगा। जब जाति खत्म हो जाएगी तो जाति आधारित आरक्षण का कोई सवाल ही नहीं होगा। हमारे समाज के लोगों को यह समझने की जरूरत होगी कि RESERVATION कोई इंदिरा आवास योजना नहीं है। हम सबको यह समझने की जरूरत है कि India is a caste ridden country. यहां पर आप सौ रुपए दो सौ रुपए में बहुत आसानी से आय प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। इनकम सर्टिफिकेट बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। जब इनकम सर्टिफिकेट बहुत आसानी से बनाया जा सकता है, इसका मतलब है अपर कास्ट को खूब RESERVATION दिया जाएगा। अपर कास्ट के गरीबों के नाम पर हमारा हक छीना जाएगा। सबसे पहला सवाल है कि आप मोदी जी दस परसेंट RESERVATION अपर कास्ट के गरीबों को दीजिए चाहे अमीरों को दीजिए, हमसे इससे मतलब नहीं है। लेकिन मेरा आपको सलाह है और सलाह के साथ चेतावनी भी है। मैं आपको आगाह कर देना चाहता हूं कि दस परसेंट सवर्णों को महज दस परसेंट RESERVATION दिया जाना चाहिए। आप सवर्णों को दस परसेंट RESERVATION दे दीजिए और हम बहुजनों को हमारा नब्बे परसेंट आरक्षण दीजिए, क्योंकि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, उसकी उतनी हिस्सेदारी। We want representation as per population. जितनी हमारी संख्या है उतना हमको भागीदारी, उतना हमको हिस्सेदारी चाहिए। तो मोदी जी, अगर आपने दस परसेंट RESERVATION सवर्णों को देने की कोशिश की है तो मैं आपके पहल के साथ हूं। लगे हाथ आप यह भी ऐलान कर दीजिए कि हाँ, इस पचासी नब्बे परसेंट आबादी को उनके आबादी के हिसाब से RESERVATION दिया जाएगा और इस पंद्रह दस परसेंट आबादी को उनके हिसाब के से RESERVATION दिया जाएगा। क्योंकि एक माँ के अगर चार बेटे होते हैं तो जमीन का हिस्सा चार हिस्सों में बंटता है। बड़ा बेटा डॉक्टर हो या इंजीनियर हो, छोटा बेटा चाहे मजदूर हो या मनरेगा में काम करता हो, इस आधार पर जमीन किसी को ज्यादा किसी को कम नहीं मिलती है। भूख सबको बराबर लगती है। तो इस मुल्क में जमीन का बंटवारा एक बार आप इकोनॉमिक बेसिस पर कर दीजिए। इस मुल्क में संपत्ति का बंटवारा एक बार आर्थिक गरीबी के आधार पर आप करिए। पांच परसेंट के लोग पचानवे परसेंट जमीन पर कब्जा किए हैं, ये बात नरेंद्र मोदी को दिखाई नहीं दे रहा है। एक्चुअली जब RESERVATION खत्म की जा रही है, ऐसे दौर में BAHUJAN SAMAJ के लोगों को यह समझने की जरूरत है कि एक बार फिर हमारे आरक्षण पर हमला किया गया है। और reservation is a basic structure of Indian constitution because reservation leads towards equality और equality is a basic part of Indian constitution. इसलिए reservation is a basic part of Indian constitution. और RESERVATION जब भारतीय संविधान का आधारभूत संरचना है, तो जो लोग RESERVATION के खिलाफ भौंक रहे हैं, जो लोग RESERVATION खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे लोगों को यह समझने की जरूरत है कि वो भारतीय संविधान पर हमला कर रहे हैं। और जो लोग भारतीय संविधान पर हमला कर रहे हैं, ऐसे लोगों का संविधान विरोधी कदम हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम बहुजन के समाज के लोग सड़क पर उतरेंगे और भारत बंद करेंगे, और तब तक बंद रहेगा जब तक इक्वलिटी स्टैब्लिश ना हो जाए, क्योंकि दो मिनट की शांति का दौर अब हमारे तरीके में नहीं रहने वाला है साहब। इक्वलिटी तो स्टैब्लिश होगी, चाहे शांति से, चाहे शांतिपूर्ण क्रांति से, और चाहे किसी भी तरह की क्रांति से। हम लोग संविधान बचाए जाने की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो संविधान में आस्था रखते हैं, संविधान में यकीन रखते हैं, संवैधानिक तरीके में भरोसा रखते हैं। लेकिन जो लोग संविधान खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, तो साहब इस बात को समझ जाइए कि हम लोग इतने भी संवैधानिक तरीकों को मानने वाले लोग नहीं है कि हमारे संविधान को ही खत्म कर दीजिए। मम्मी का बलात्कार हो रहा है तो बेटा बाप से परमिशन नहीं मांगेगा कि पापा हमको सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए कि हथियार उठाना चाहिए।
तो हमारा आरक्षण खत्म करने की कोशिश मत करो मोदी। मैं ऐलान कर रहा हूं, BAHUJAN SAMAJ के लोग जिस दिन खड़े हो गए ना, उस दिन भागने के लिए जगह नहीं मिलेगी। इन आर्यंस ताकतों को उनकी औकात समझने की जरूरत है कि reservation is a basic part of our Indian constitution. आबादी के हिसाब से RESERVATION मिलना चाहिए। अगर इस मुल्क में जो रहना चाहता है उसको इक्वलिटी का सिद्धांत मानना पड़ेगा, उसको संवैधानिक तरीके में भरोसा करना पड़ेगा। और वो लोग जो भारत का संविधान छोड़ करके मनुस्मृति में आस्था रखते हैं, वो लोग संविधान विद्रोही हैं, वो लोग संविधान द्रोही हैं, वो लोग देशद्रोही हैं, और ऐसे लोगों को भारत में रहने का कोई हक नहीं है।
अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।